समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंग यादों का सुम्मौर को निधन हो गया 82 साल के मुलायम यूरिन इन्फैक्शन के चलते 26 सितंबर से गुरुग्राम के मिदान ता अस्पताल में भरती थे अखलेश यादों ने समाजवादी पार्टी के ट्वीटर हैंडल पर मुलायम के निधन की जानकारी थी सैफी में मंगलबार को मुलायम का अंतिन संसकार किया जाएगा प्रुधान बंतरी नरेंद्रमोदी ने ट्वीटर पर मुलायम सिंग यादों को शधाज ली थी उनके साथ अपने कई तस्वीरे पोश्ट की मुलायम को दो ऑक्टूबर को ऑक्सिजन लेवल कम होने के बाद आईसियो में शिफ्ट किया गया था मेदानता के पी आरों ने बताया था कि मुलायम सिंग को यूरीन में इंफेक्शन के साथ ही ब्लड प्रेशर की समस्या बढ़ गई थी स्थिति में सुधार नहीं होने पर डॉक्ट्रों ने उन्हें वैंटिलेटर पर शिफ्ट कर दिया था 22 नमबर 1949 को सैफी में जन में मुलायम सिंग्यादों की पढ़ाई लिखाई रिटावा फतिहबाद और आगरा में हुई मुलायम कुछ दिन तक मैनपूरी के एक करहल में जैन इंटर कॉलेज में प्रध्यापक भी रहे पाँच भाई बहनों में दूसरे नमबर पर मुलायम सिंग की दोश शादिया होई पहली पत्नी मालती देवी का निधन मई 2003 में हो गया था अखलेश यादो मुलायम की पहली पत्नी के ही बेटी है उनके निधन पर राज निताओं सिलेक आम लोगों तक ने दुख जताया है मुलायम सिंग्यादों दोश साल से बिमार चल रहे थे परशानी अधिक बढ़ने पर उन्हें अकसर होस्पिटल में भरती कराया जाता रहा पिछले साल उन्हें कोरोना भी हुआ था